Write the following in descriptive and tabular forms. दो हमारे पास स्टेटमेंट्स गिवन है set builder notation के अंदर, हम इनको पहले descriptive form के अंदर कन्वर्ट करेंगे और उसके बाद टेबुलर में, या पहले टेबुलर में भी कर सकते हैं फिर descriptive में, लेकिन हमने दोनों क्वेश्चंस को दोनों फॉर्म्स के अंदर कन्वर्ट करना है। फर्स्ट है जी f is equal to four x such that x belong to z and minus one is या x is less than minus one and greater than minus twelve, ठीक है। अब देखिए फोर जो है वो ऑफ कोर्स पूरे उस सेट से मल्टीप्लाई हो रहा है, या कॉमन लिया हुआ है, या आप सिंपली समझें कि यहाँ पे वो पूरा मल्टीप्लाई हो रहा है एलिमेंट। इसलिए हम जब इसको लेट से जब हम इसको टेबुलर फॉर्म में लिखता हूँ, सबसे पहले मैं इसको अगर मैं इसको टेबुलर फॉर्म में लिखूँ, टेबुलर फॉर्म में ये किस तरह से आ जाएगा, यहाँ पे हम देख सकते हैं जी कि हम यहाँ पे फोर को एज it is लिखेंगे, ठीक है, और क्योंकि हम यहाँ पे एलिमेंट के तौर पे भी लिख लेते हैं, ठीक है जी। F is equal to four into x इधर, यानी हम अब ये वाला जो सेट है इसको हम लिखेंगे और उसके जो एलिमेंट्स आएंगे हम उनको फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। सबसे पहले अगर आप देखें कि हमारे पास जो सेट है वो क्या है, सेट ऑफ इंटीजर है, ठीक है, और x की जो लिमिटेशंस हैं, ठीक है, ग्रेटर और लेसर में x जो है वो लेस देन माइनस वन है और ग्रेटर देन माइनस ट्वेल्व है, ठीक है। अब माइनस ट्वेल्व से ग्रेटर नंबर क्या होगा, ऑफ कोर्स वो नंबर होगा माइनस इलेवन, फिर माइनस इलेवन से ग्रेटर माइनस जो है वो टेन, ठीक है। इसी तरह x is less than minus one, ठीक है, माइनस वन से लेस नंबर माइनस टू होगा, इसका मतलब है कि नंबर हमारे पास हो जाएंगे minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight, ठीक है, माइनस नाइन, माइनस टेन और माइनस इलेवन, ठीक है। अब माइनस ट्वेल्व इंक्लूड नहीं होगा, माइनस वन भी इंक्लूड नहीं होगा, ठीक है। अब इसी तरह अब चूंकि फोर यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है तो एक्चुअली जो हमारे पास सेट होगा जो कि टेबुलर फॉर्म के अंदर हमारे पास आएगा वो कुछ इस तरह से होगा, माइनस एट, इसी तरह minus twelve, minus sixteen, minus twenty, ठीक है, और इसी तरह आप देख सकते हैं फोर के मल्टीपल्स हैं लास्ट पे माइनस माइनस फोर्टी फोर, ठीक है। ये तो हो गया जी हमारे पास टेबुलर फॉर्म के अंदर। अब अगर descriptive फॉर्म के अंदर मैं इसको लिखूं, ठीक है, इन descriptive फॉर्म, descriptive यहाँ पे हम लिख भी देते हैं जी, descriptive फॉर्म के अंदर, descriptive फॉर्म के अंदर किस तरह से हो जाएगा हमारे पास। आप यहाँ पे इस सेट को अगर आप देखें, F is equal to set क्या है जी, सेट अगर आप देखें minus eight, minus twelve, minus four, minus twenty, minus forty four, तो ये अगर माइनस एट से पीछे फोर के मल्टीपल्स की मल्टीपल की बात करें, ठीक है, जो मल्टीपल ऑफ फोर होगा, ठीक है, तो वो क्या हो सकता है कि वो माइनस फोर होगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखें माइनस फोर होगा जो कि इंक्लूडेड नहीं है। इस तरह इसके राइट साइड पे देखें तो जो एंड पे होगा माइनस फोर्टी एट होगा। तो हम यूं बात कर सकते हैं कि set of a set of a set of multiple of four multiple multiples of four between किस किस के है जी, between minus four and minus forty eight, minus four and minus forty eight. या हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि ए सेट ऑफ मल्टीपल्स, अगर आप डायरेक्टली इसको लिखना चाहें, a set of multiples from from ठीक है, बिटवीन ही लिखेंगे, बिटवीन लिखेंगे अगर minus eight to minus forty four तो माइनस एट और माइनस फोर्टी फोर एलिमिनेट हो जाएगा। हम लिखेंगे a set of multiples of four from minus eight to minus forty four, from minus eight to minus forty four, ये एक दूसरा तरीका हो सकता है, ठीक है। इसी तरह अभी हम जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, x such that x belong to P, यानी P for prime numbers and x is greater than twenty three. अब देखें आप प्राइम नंबर्स, हमें पता है जी प्राइम नंबर्स वो होते हैं जो सेल्फ डिवाइड पे डिवाइड होते हैं, यानी वन पे डिवाइड होंगे या सेल्फ पे डिवाइड होंगे, ठीक है। तो those are called prime numbers. तो अब अगर आप इस सेट को लिखना चाहते हैं तो हम किस तरह से, सबसे पहले अगर मैं टेबुलर में लिखूं इसको, ठीक है, नंबर्स की फॉर्म में स्टूडेंट, तो टेबुलर फॉर्म में किस तरह आ जाएगा, मैं लिखूंगा P is equal, अगर आप ट्वेंटी थ्री से नेक्स्ट प्राइम नंबर देखते हैं, ट्वेंटी फोर जो है वो डिविजिबल बाय टू है, थ्री है, ठीक है, ट्वेंटी फोर नहीं हो सकता। ट्वेंटी फाइव देखते हैं, ये भी नहीं हो सकता, फाइव से डिविजिबल है, ठीक है। इसी तरह फिर आप ट्वेंटी सिक्स देखते हैं, ट्वेंटी सिक्स टू से है, ये भी नहीं हो सकता, ट्वेंटी सेवन भी नहीं हो सकता, ठीक है, ट्वेंटी एट भी नहीं होगा because to से डिविजिबल है, ठीक है, ट्वेंटी नाइन, अब ट्वेंटी नाइन अगर आप देखें तो ट्वेंटी नाइन किसी भी एक नंबर से डिविजिबल नहीं है, तो लिहाजा नेक्स्ट हमारा नंबर होगा वो ट्वेंटी नाइन होगा प्राइम नंबर। उसके बाद because greater than, अगर ग्रेटर और इक्वल टू होता तो ट्वेंटी थ्री भी इंक्लूड करते, इसलिए हम ट्वेंटी थ्री से नेक्स्ट जो ट्वेंटी नाइन है। अगला थर्टी देखें, थर्टी डिविजिबल है, थर्टी वन जो है वो नहीं है, थर्टी टू भी है, थर्टी थ्री भी है because thirty three eleven के साथ है, ठीक है, thirty four, thirty five, thirty six, next thirty seven and इसी तरह वो तमाम नंबर आप यहाँ से लिखते जाएंगे जो कि प्राइम नंबर्स हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये टेबुलर फॉर्म में आप इस जो set builder notation में था सेट, उसको आपने आसान आसानी के साथ लिख लिया। इसी तरह से जब मैं इसी से, इसी सेट को descriptive फॉर्म में लिखूंगा, चलो जी यहाँ पे मैं इसको लिखता हूँ, अगर इसी सेट को मैं descriptive फॉर्म में लिखूँ, descriptive फॉर्म, ठीक है, तो मैं इसको डिस्क्राइब कर दूंगा किस तरह से जी कि P is equal to, P is equal to किस तरह से आ जाएगा, set of prime numbers greater than twenty three, ठीक है, simple set of prime numbers, prime numbers greater than greater than twenty three. या इसको एक और स्टेटमेंट किस तरह से लिखी जा सकती है, set of prime numbers greater or equal to twenty nine, ठीक है, greater than or equal to twenty nine। आप इसे लिख सकते हैं set of prime numbers greater than or equal to twenty nine, उसमें ट्वेंटी नाइन भी इंक्लूड होगा और नेक्स्ट जो नंबर आ रहे हैं उसके अंदर, because ये इन्फिनिटी तक मूव कर रहा है तो ये सारे तमाम के तमाम नंबर उसमें इंक्लूड हो जाएंगे। तो ये था जी हमारा डिस्क्रिप्टिव फॉर्म से हम किस तरह से, सॉरी टैबुलर फॉर्म से हम किस तरह से सेट को डिस्क्रिप्टिव और टैबुलर में लेके आते हैं, ठीक है।